गैसेंड स्थाई राजधानी और पंचेश्वर डाम के विरोध को लेकर हल्दवानी के बुद्ध पार्क में अत्राखन क्रांथी डल के कारिकरताओं में पूर्व विधायक और वरिष्ट नेता नारायन सिंग जद्वाल के नेतरत्व में धरना प्रदशन किया यहां UKD कारिकरताओं ने सरकार से गैसेंड को सीगर स्थाई राजधानी बनानी की मांग की है तो वहीं उन्होंने पंचेश्वर जैसे विशाल का डाम को राज़े के लिए हित कर नहीं बताया है जिसके लिए उन्होंने डाम का भी वरोध किया है UKD कारिकरताओं का क्याना है कोई गर्टलब है कि जहां उत्राखंड राज्य को बने 17 साल का समय हो गया है वहीं 17 सालों में किसी भी सरकार ने गर्टलब को साई राजधानी बनानी की कोई ठोस कवायब नहीं की है जिसको लेकर UKD कारिकटनाओं ने अपने केंद्री नेतरत्व के निर्देश पर निर्देश के बाल पूरे राज में अपना एक दिवसी धर्णा पर जिशन किया देखिए उत्राखंड राजी की जो परिकल पना थी उकरात उत्राखंड करांचिदर और उत्राखंड की जनता ने राजी के संगर्श के दर्म्यान कैसा प्रदेश हो कैसी हां की नीतिया हो और खास तोर से राज सत्ता का जो केंद्र है जो एक पिछड़ा प्रदेश है जिसकी भोगोलिक परिशितियां बड़ी दुरगम है उनके लिए कौन से राजधानी हो उत्राखंड का अंजल ने जनता के साथ मिलकर गैर सेन का चैन किया था ताकि पूरे प्रदेश का समध्र और संतुलित विकास हो सके और यह समसर्शाली प्रदेश बने और यही नहीं उकरात के साथ साथ उत्तर प्रदेश के तत्कालीन सरकार ने जो पांच कैबिलेट मंत्रियों की एक रमाशंकर कौशिक समिती बनाई थी उसने भी गैर सेन को राजधानी के लिए सबसे उप्यक वाना था लेकिन यह दुरभागी की बात है दिल्ली के इशारे पर काम करने वाली भारती जनता पार्टी और कॉंगरेस के सरकारों ने राजजी बनने के इतने सालों के बाद भी आज तक गैर शन को इसताय राजधानी घोशित नहीं किया